नमस्कार दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं Bihar Board एग्जाम 2022 class 9 28 दो 2022 सामाजिक विज्ञान social science का आपका पेपर है। दोस्तों सेट सी है, सेट बी और ए आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। पिछले वीडियो में आप सेट ए और सेट बी भी देख सकते हैं और साइंस सब्जेक्ट का आप देख सकते हैं पिछले वीडियो में, और मैथ का सॉल्यूशन लाइव class आप 8 बजे देख सकते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, क्रिकेट का आविष्कार किस देश में हुआ? तो दोस्तों क्रिकेट का आविष्कार इंग्लैंड में हुआ। हमारा आंसर हो गया इंग्लैंड। अगला प्रश्न है, एडिलेड क्रिकेट ग्राउंड की आकृति कैसी है? तो दोस्तों अंडाकार, आयताकार या वर्गाकार या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आप जानते हैं कि क्रिकेट ग्राउंड हमेशा जो है अंडाकार होता है, आयताकार होगा नहीं, वर्गाकार होता नहीं है, अंडाकार होता है। तो हमारा आंसर हो गया अंडाकार। अगला प्रश्न है, क्रिकेट कानून, क्रिकेट कानून कब लिखे गए? क्रिकेट कानून जो है 1774 ईस्वी में लिखे गए। हमारा आंसर हो गया 1774। अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय क्लब कलकत्ता क्लब कब बना? तो दोस्तों 1792 ईस्वी में हमारा आंसर हो गया 1792 ईस्वी में कलकत्ता क्लब कब बना? तो 1792 ईस्वी में। अगला प्रश्न है, भारत में पहले क्रिकेट टेस्ट मैच का कप्तान कौन था? जब टेस्ट मैच शुरुआत हुआ तो सबसे पहले कप्तान कौन था? तो सी के नायडू। हमारा आंसर हो जाएगा सी के नायडू। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम एक दिवसीय क्रिकेट मैच खेला गया? तो 1971 में सर्वप्रथम खेला गया। हमारा आंसर हो गया 1971 ईस्वी में सर्वप्रथम एक दिवसीय क्रिकेट मैच खेला गया। अगला प्रश्न है, क्रिकेट के विकेट की ऊंचाई कितनी होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मज़ेदार भी है। क्रिकेट के विकेट की ऊंचाई कितनी होती है? तो 22 इंच होती है। अगला प्रश्न है, एक विशेष समय में एक क्षेत्र के वायुमंडलीय की अवस्था को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों मौसम कहा जाता है। हमारा आंसर हो जाएगा मौसम। अगला प्रश्न है, मानसून किस भाषा का शब्द है? मानसून, मानसून जो है अरबी भाषा का शब्द है। हमारा आंसर हो जाएगा अरबी। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के पश्चिमी समुद्री तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? तो दक्षिण पश्चिमी, दक्षिण पश्चिम भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा जो है मानसून से होती है, वो है दक्षिण पश्चिम। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में किस राज्य में प्रत्यावर्ती मानसून का अधिक प्रभाव होता है? तो तमिलनाडु। हमारा आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, मानसून निर्वर्तन से सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? तो दोस्तों आपको हम बता दें चेन्नई होती है सबसे ज़्यादा वर्षा। अगला प्रश्न है हमारा, भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्यतः प्राप्त होती है। भारत की सर्वाधिक वर्षा मुख्य रूप से प्राप्त होती है कहाँ पे? तो ये आपका आंसर हो जाएगा दक्षिण पश्चिम मानसून से। दक्षिण पश्चिम मानसून से। जैसे देखते हैं दोस्तों कि पश्चिम से जब आंधी तूफान के जैसे चलता है, बादल गिरता है, तो आप कहते हैं कि हाँ इधर का बारिश होने वाला है, तो होता है, सही बात है। अगला प्रश्न है, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन है? तो राजस्थान। हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है? किस राज्य की साक्षरता दर सबसे अधिक है, मतलब कि पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हैं, तो केरल के। अगर दोस्तों यहाँ पे रहता कि किस राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है, तो है बिहार। अगला प्रश्न है, लक्षद्वीप की कुल जनसंख्या कितनी है? लक्षद्वीप की कुल जनसंख्या कितनी है? दोस्तों आपको हम बता दें साठ हजार है। अगला प्रश्न है, किशोर साधारणतः किस सीमा से जुड़े होते हैं अथवा किस आयु वर्ग को किशोरावस्था कहते हैं? किशोरावस्था किसे कहते हैं? किशोरावस्था में बहुत गलती होती है, तो किशोरावस्था कहते हैं 10 से 19 बरस को। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्च 2011 तक भारत की जनसंख्या क्या थी? 2011 में दोस्तों जनगणना जब हुआ था तो भारत की जनसंख्या जो थी बारह पॉइंट एक सौ छः लाख, बारह पॉइंट एक सौ छः लाख थी। अगला प्रश्न है, 2011 में 2011 में भारत की जनसंख्या घनत्व क्या था? तो घनत्व जो था हमारा तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर था। तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, एक व्यक्ति का तीन सौ बयासी वर्ग किलोमीटर जगह था। अगला प्रश्न है, मौसमी भूख किस क्षेत्र में प्रचलित है? मौसमी भूख किस क्षेत्र में प्रचलित है? तो दोस्तों आपको हम बता दें ग्रामीण क्षेत्र में प्रचलित है, ग्रामीण क्षेत्रों में प्रचलित है। अगला प्रश्न है, पीडीएस, पीडीएस का फुल फॉर्म क्या होता है? पीडीएस, पीडीएस का मतलब होता है सार्वजनिक वितरण प्रणाली। हमारा आंसर हो जाएगा सार्वजनिक वितरण प्रणाली। अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला प्रश्न है दोस्तों, F C I, F C I का पूर्ण रूप क्या होता है? एफ सी आई का पूर्ण रूप होता है दोस्तों भारतीय खाद्य निगम, भारतीय खाद्य निगम। अगला प्रश्न है दोस्तों, बीपीएल कार्ड किसको दिया जाता है? बीपीएल कार्ड जो दिया जाता है निम्न वर्ग के लोगों को दिया जाता है, तो निर्धनता रेखा से नीचे के लोगों को दिया जाता है बीपीएल कार्ड। अगला प्रश्न है दोस्तों, बफर स्टॉक क्या है? बफर स्टॉक क्या है? दोस्तों आपको हम बता दें, बफर स्टॉक जो है सरकार द्वारा अधिप्राप्त अनाज का भंडारा। अगला प्रश्न है, खाद्य असुरक्षित कौन वर्ग है? भूमिहीन श्रमिक, पारंपरिक दस्तकार कामगार, निराश्रित तथा भिखारी, इनमें से सभी। तो दोस्तों इनमें से सभी हमारा आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, राशन कार्ड जो है कितने प्रकार के होते हैं? राशन कार्ड कितने प्रकार के होते हैं? तो राशन कार्ड जो होता है तीन प्रकार के होता है, लाल, हरा और पीला, यानी कि तीन कार्ड ये बनता है आपका। अगला प्रश्न है, भारत में राशन प्रणाली कब शुरू हुई? तो दोस्तों आपको हम बता दें उन्नीस सौ चालीस दशक में शुरू हुआ था। उन्नीस सौ चालीस भारत में राशन प्रणाली कब शुरू की गई? तो उन्नीस सौ चालीस दशक में। अगला प्रश्न है दोस्तों, आईसीडीएस का पूर्ण रूप क्या है? आईसीडीएस का पूर्ण रूप क्या है? आईसीडीएस का पूर्ण रूप है एकीकृत बाल विकास सेवाएं। हमारा आंसर हो जाएगा एकीकृत बाल विकास सेवाएं। अगला प्रश्न है दोस्तों, सार्वजनिक वितरण प्रणाली में किन किन वस्तुओं का वितरण किया जाता है? तो दोस्तों आपको हम बता दें गेहूं, चावल, मिट्टी तेल, चीनी सबका किया जाता है, इनमें से सभी। अगला प्रश्न है दोस्तों, सुंदरबन किस राज्य में स्थित है? दोस्तों आपको हम बता दें सुंदरबन जो है पश्चिम बंगाल में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत में किन क्षेत्रों में प्रवासी पक्षी पाए जाते हैं? प्रवासी पक्षी पाए जाते हैं दोस्तों आपको हम बता दें आर्द्र भूमि में। हमारा आंसर हो गया आर्द्र भूमि। तो दोस्तों Bihar board exam 2022 class ninth set C था, अट्ठाईस दो दो हज़ार बाईस का आपका एग्जाम होने वाला है। दोस्तों यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा। साइंस और सेट बी और सेट ए आप पिछले वीडियो में देख सकते हैं। लाइव क्लास आप आठ बजे मैथ भी पढ़ सकते हैं। Thank you दोस्तों, राधे राधे दोस्तों।